दोस्तों बहुत बार हमें एक प्रॉब्लम आती है जब भी हम अपने इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की मोबाइल बैंकिंग जो एप्लीकेशन है IPPB, तो यार उसको हम लॉगिन करने का ट्राई करते हैं तो हम बहुत बार अपना लॉगिन पिन भूल जाते हैं। तो उस कंडीशन में हमें जो है अपने लॉगिन पासवर्ड को forget करना होता है, लेकिन वहाँ पर हमसे कुछ पर्सनल डिटेल मांगी जाती है, जैसे हमारा account number, customer id, आपका डेट ऑफ बर्थ और भी बहुत सारी चीज़ें। तो कैसे आप जो है बिना कस्टमर केयर के आप दो मिनट में अपनी सारी डिटेल्स को पता कर सकते हैं और साथ ही साथ में गाइस आप अपने अकाउंट को बहुत ही आसानी से लॉगिन कर पाएंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल humsafar tech. तो चलिए सीखते हैं। तो गाइज इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर जो है IPPB mobile banking application को ओपन करना होगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर अपना पिन एंटर करूँ तो यहाँ पर इनवैलिड पिन बता रहा है, मैं लॉगिन नहीं कर पा रहा हूँ और हो सकता है आपका अकाउंट लॉक हो चुका हो। तो आप जो है कस्टमर केयर पर भी कॉल कर सकते हैं, यहाँ पर मैं साइड में आपको नंबर दे दूंगा। अब गाइज यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है forget mPIN, forget mPIN पर आप क्लिक करते हैं, ओके करना होता है आपको, और यहाँ पर जो है account number, customer id आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो ये आपको कैसे पता करना है, बहुत ही आसान है। आपको सबसे पहले दोस्तों जो भी आपका जीमेल आईडी है, जो आपने अकाउंट खुलवाते टाइम दिया था अपने इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का, आपको उस ईमेल आईडी को ओपन करना है और यहाँ पर ऊपर सर्च का एक आइकन है, आपको सर्च पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर लिखना है IPPB, ठीक है, IPPB, और यहाँ पर आप लिखेंगे, सर्च करेंगे और यहाँ पर आप देखो कि बैंक आपको हर महीने अपनी तरफ से स्टेटमेंट भेजता है, बैंक स्टेटमेंट। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे नीचे यहाँ पर आपको यहाँ पर एक पीडीएफ फाइल नजर आ रही है। आपको इस पीडीएफ फाइल को कैसे ओपन करना है, यहाँ पर आपको कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं। जैसे जब आप पीडीएफ फाइल को ओपन करेंगे तो वहां पर आपका एक पासवर्ड बना होगा। तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर देखो कि आपको तीन अलग-अलग तरीके दिए गए हैं। मान के चलिए कि आपका नाम है श्याम गुप्ता, तो यहाँ पर दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ है दस आठ उन्नीस सौ नवासी, तो यहाँ पर जो आपका पासवर्ड है वो बन जाएगा एस एच वाई ए, यानी कि आपका नाम का स्टार्टिंग के फोर कैरेक्टर्स और उसके अलावा जो आपका डेट ऑफ बर्थ है और आपका मंथ है और ईयर है। ईयर आपको यहाँ पर लास्ट का टू अंक लेना होगा, क्योंकि जैसे उन्नीस सौ नब्बे है तो आपको नाइन जीरो ही लेना है ईयर में, और आपका पासवर्ड इजीली बन जाएगा। एग्जाम्पल ऊपर है। तो यहाँ पर हम नीचे जाके इस पीडीएफ फाइल को ओपन करते हैं और यहाँ पर हम अपना पासवर्ड को एंटर करते हैं। मान के चलिए मेरा यहाँ पर जो है डेट ऑफ बर्थ है 2 जुलाई सन 1990। तो मुझे यहाँ पर लिखना होगा, मेरा नाम नवीन है तो मुझे लिखना है N A V E starting के कैपिटल में फोर कैरेक्टर्स, इसके अलावा जीरो टू यानी कि दो जुलाई, इसके अलावा जीरो सेवन और उसके अलावा मुझे लिखना पड़ेगा नाइन्टी फाइव यानी कि नाइन फाइव वन नाइन मुझे नहीं लिखना है। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड को एंटर कर लेता हूँ। और यार गाइस आप एक चीज़ भूल जाते हो वीडियो को लाइक करना, तो यार फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दो। तो अभी दोस्तों मेरा यहाँ पर जो है स्टेटमेंट ओपन हो चुका है और यहाँ पर मेरी सारी डिटेल मुझे दिख रही है, जैसा कि account number क्या है और customer id क्या है। तो यहाँ से आप जो है इसको कॉपी करके वहाँ पर पेस्ट कर लेंगे या फिर आप कहीं लिख लेंगे इसको और उसके बाद आप वहाँ पर इसको एंटर कर लेंगे। तो अभी दोस्तों हमने यहाँ पर डिटेल्स को फिलअप कर लिया है, account number और customer id, और साथ ही साथ में हमने डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर अपना एंटर कर लिया है। अब आपको यहाँ पर अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर को एंटर करना है, जो भी आपने अपने अकाउंट के साथ में लिंक करवा रखा है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के। और दोस्तों हो सकता है कि आपका जो जीमेल आईडी है वो आप भूल चुके हों या फिर आपको याद नहीं है या फिर लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। तो दूसरी कंडीशन ये है दोस्तों कि आपको account number और customer id का डिटेल्स आपको कैसे लेना है, इसके लिए आपको सीधा डायरेक्टली यहाँ पर नंबर दे रहा हूँ मैं बगल में, आपको इस नंबर पर कॉल करना है इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक की कस्टमर केयर नंबर पर, और आपको उनको बताना है कि मेरा लॉगिन नहीं हो पा रहा है और मुझे अपना account number और customer id याद नहीं है तो मुझे बता दें। वो आपसे बेसिक डिटेल आपका पूछेगा, नाम, डेट ऑफ बर्थ और आपका मोबाइल नंबर, और आपको डिटेल्स बताई जाएंगी। तो चलिए यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं और यहाँ पर हम नीचे से रजिस्टर पर क्लिक कर लेते हैं। और दोस्तों अगर आप हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को यार सब्सक्राइब करके यहाँ पर बेल आइकन को ऑल पे जरूर प्रेस करके रखिएगा, ताकि फ्यूचर में जब भी आप हमारी वीडियो देखें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले। उसके बाद दोस्तों आपसे पूछा जाएगा कि आप अपना एक नया पिन बनाएं, एम पिन, चार नंबर का आप यहाँ पर एक पिन बना लेंगे और उसी पिन को आप यहाँ पर नीचे भी एंटर कर लेंगे। तो चलिए हमने दोनों पिन यहाँ पर ऊपर भी और नीचे भी एंटर कर लिया है सेम टू सेम। अब हम नीचे यहाँ पर सेट एम पिन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर आप देखो कि आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर है ना इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के साथ में, उस पर एक ओटीपी मैसेज आएगा, यानी कि वन टाइम पासवर्ड मैसेज के थ्रू आएगा। तो यहाँ पर हमारे पास आ चुका है, तो यहाँ पर two five seven five one three और हमने यहाँ पर एंटर कर लिया है। अब हम इसको सबमिट पर क्लिक कर लेते हैं। तो अभी आप देख पाएंगे कि रजिस्ट्रेशन हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। तो चलिए हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे और जो भी हमने अपना पिन बनाया था, नया पिन, उसको हम एंटर कर लेते हैं। तो अभी आप देख पाएंगे हमारा जो अकाउंट है यहाँ पर सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर अपना अकाउंट को लॉगिन कर पाएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आप कोटक महिंद्रा बैंक में जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना चाहते हैं घर बैठे, जिसमें आपको फ्री में वर्चुअल डेबिट कार्ड यानी कि एटीएम कार्ड भी मिलता है, तो कैसे आपको ओपन करना है उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा।